Hello friends, welcome to Success Mantra. मैं हूं मोनिका गुलिया और आपके लिए आज का नेक्स्ट क्विज लेके आई हूं। ये आपके हरियाणा के जितने भी एग्जाम्स हैं ना सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ ही जो एचएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने पीसीएस लेवल के क्वेश्चंस भी प्रीवियस ईयर के उठाए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो बताइए किसने शुरू किया था। हमेशा की तरह सभी को बस पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा, उतने में नीचे आपको लाइव चैट में अपने आंसर्स देने हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? केसरी बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ इक्यासी में इस समाचार पत्र की स्थापना की थी। केसी केसरी जो अखबार है वो मराठी में प्रकाशित होता था। ओके, और अगर मराठा अखबार की पूछ लेना तो मराठा अखबार अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। एक मराठा भी था, वो भी काफ़ी फेमस था, पूछ लिया जाता है कि किस भाषा में प्रकाशित होता था, तो मराठा होता था अंग्रेजी में। अब मराठा देखकर कई स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं और मराठी मार्क कर देते हैं, इसलिए बता रही हूँ इस न्यूज़पेपर का मैं साथ में आपको मराठा अंग्रेजी में और केसरी मराठी में। ओके, चलिए नेक्स्ट। प्रदेश में एनटीपीसी द्वारा गैस पर आधारित 432 मेगावाट का पावर प्लांट कहाँ लगाया गया? तो बताइए कहाँ लगाया गया ये? Option A is correct, Faridabad. Faridabad में ये लगाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन। हरियाणा सरकार ने किस वर्ष दस जमा दो जमा तीन शिक्षा प्रणाली लागू की? Very very important question, paper में कई बार पूछा जा चुका है ये। तो बताइए क्या होगा इसका answer? Option D is correct, उन्नीस सौ पचासी से छियासी में ये शिक्षा प्रणाली लागू हुई थी। चलिए नेक्स्ट है, हिंदी के प्रसिद्ध कहानीकार श्री विशंभरनाथ कौशिक का जन्म हरियाणा में कहाँ पर हुआ? तो बताइए कहाँ पर हुआ था ये? Option C is correct, Ambala छावनी। अंबाला छावनी यानी कि अंबाला कैंट में श्री विशंभरनाथ कौशिक का जन्म हुआ था। काफ़ी फेमस थे ये, काफ़ी फेमस कहानीकार थे। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन है, पंडित नेकीराम शर्मा ने भिवानी में कौन सा पत्र हिंदी में प्रकाशित किया था? एक तो यहाँ से ये याद रखिएगा, ये जो समाचार पत्र था इसका आंसर होगा संदेश। संदेश है, सम, संदेश नामक समाचार पत्र। एक तो ये याद रखिएगा किसने प्रकाशित किया, पंडित नेकीराम शर्मा ने, और कहाँ से प्रकाशित हुआ ये भी सभी को याद रखना है। पेपर में पूछा जाता है कि कहाँ से प्रकाशित हुआ, तो भिवानी से प्रकाशित हुआ था। ओके, चलिए नेक्स्ट है, हरियाणा के किस मुस्लिम संत ने हिंदी साहित्य के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया?
तो बताइए किसने महत्वपूर्ण योगदान दिया था इनमें से मुस्लिम संत ने? तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी। ऑप्शन ए बी सी तीनों ही करेक्ट है। शेख बहाउद्दीन चिश्ती, शेख यू अली शाह कलंदर, संत सादुल्ला, इन तीनों ने ही हिंदी साहित्य के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। हरियाणा के बहादुरगढ़ नामक कस्बे में निम्न में से कौन सा पर्यटक स्थल स्थित है? तो बताइए कौन सा पर्यटक स्थल स्थित है? Option C is correct, Goraiya. Goraiya नामक पर्यटक स्थल बहादुरगढ़ नामक कस्बे में स्थित है। नेक्स्ट, कैथल नगर के निकट बाबलदाना रोड पर गुलाम वंश के किस प्रसिद्ध शासक का मकबरा स्थित है? तो बताइए इनमें से किसका मकबरा स्थित है? क्या होगा इसका आंसर? रजिया सुल्तान, पता है आपको कैथल में ही है। कैथल में इनको ये मार दिया गया था सन 1240 में और इनका कैथल में ही मकबरा बना दिया गया था। आपको पता है इल्तुतमिश की पुत्री थी और पहली मुस्लिम महिला शासिका भी थी। चलिए नेक्स्ट है ninth question, which of the following language computer understand. अब बताइए इनमें से कौन सी लैंग्वेज कंप्यूटर अंडरस्टैंड करता है? Option A Java language, B C language, C binary language, D object language. बताइए क्या होगा इसका answer? Option C is correct. Binary language आपको पता है ना, कंप्यूटर जो भी समझता है वो जीरो और वन की फॉर्म में समझता है। ओके, उसे बाइनरी लैंग्वेज बोलते हैं। जीरो वन जीरो वन इसी फॉर्म में कंप्यूटर लैंग्वेज सारी अंडरस्टैंड करता है। और हम जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं उसको ये कम जो कन्वर्ट करके और तब यूज़ करता है। कंप्यूटर में कन्वर्टर लगे होते हैं। Which of the following shortcut key shows the properties of a file. इसमें से कौन सी शॉर्टकट की है जो किसी भी फाइल की प्रॉपर्टीज शो करती है कि इसमें क्या कुछ है, कैसे क्या है? तो क्या होगा इसका answer? Option D is correct, alt plus enter. अगर हम किसी पे भी ऑल्ट प्लस एंटर मतलब क्लिक करते हैं, ऑल्ट प्लस एंटर किसी फाइल की हमें प्रॉपर्टी जाननी हो तो ऑल्ट प्लस एंटर हमें उसकी प्रॉपर्टीज बताता है। Which among the following article speaks about impeachment of the president of India? बताइए अब जो भारत का राष्ट्रपति होता है उसकी इम्पीचमेंट से कौन सा आर्टिकल रिलेटेड है? दीजिए answer. Option B is correct, article 61, article 61 related है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए आरक्षण दिया गया है? बताइए क्या होगा इसका आंसर? 330, 332, 222 या 345? दीजिए आंसर।
थ्री थर्टी, ओके, तीन सौ तीस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल, याद रखिएगा, पेपर में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र किस न्यायालय की देखरेख में आता है? अब बताइए, आपको पता है ना कि कुछ राज्यों के लिए, कुछ संघ क्षेत्रों के लिए एक ही न्यायालय की व्यवस्था की गई है, उसी न्यायालय में वो स्टेट्स या यूनियन टेरिटरी जो भी हैं अपना फैसला करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? पोर्ट ब्लेयर में कलकत्ता हाई कोर्ट की सर्किट बेंच। ओके, इस जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के न्याय क्षेत्र का न्याय का कार्य है वो पोर्ट ब्लेयर में कलकत्ता हाई कोर्ट की जो है वो खंडपीठ वही करती है। ओके, एक ही न्यायालय में काम करते हैं ये। नेक्स्ट है, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य कौन सा न्यायालय करता है? तो बताइए कौन सा न्यायालय करता है? जल्दी आंसर दीजिए, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका आंसर होगा Kerala high court. Okay, Kerala high court Kerala और लक्षद्वीप का हाई कोर्ट है और ये कोची में है, ये यहीं से कार्य चलता है। और अगर पूछ लिया जाए इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी, सन उन्नीस सौ छप्पन में। ओके, चलिए फिफ्टींथ, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम कितने वर्ष तक कार्य करना चाहिए? अगर इंसान किसी भी न्यायाधीश को सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करना है तो पहले उसको किसी भी न्यायालय में कितने वर्ष तक पहले वो कार्य करता होना चाहिए? तो इसका आंसर होगा दस वर्ष। अगर सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है ना किसी को, तो उसकी योग्यता है कम से कम दस वर्ष तक वो किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुका हो। ओके, या अधिवक्ता रह चुका हो। पेपर में ऑप्शन अधिवक्ता भी आ सकता है, वो भी ठीक होगा। हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, तो हिंदी भाषा का जन्म किस से हुआ है बताइए? अपभ्रंश। ओके, अपभ्रंश से हुआ है। चलिए नेक्स्ट है, याद रखिएगा ये मैंने पीसीएस के क्वेश्चंस उठाए हैं जो प्रीवियस ईयर के हैं, इसलिए मैंने इंक्लूड किए हैं। मैं सोच रही हूँ आपके हर तरह के क्वेश्चंस करा दूँ जो खासकर प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स एचसीएस का भी पेपर देंगे। चलिए अभी नेक्स्ट है, और एचसीएस के आजकल तो ग्राम सचिव हर चीज़ में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो हर, हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है ये। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप क्या है बताइए? इनमें से वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप क्या है? ऑप्शन क्या होगा इसका answer? C, C is correct, खड़ी बोली। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप खड़ी बोली है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? आपको पता है ना हमारी राष्ट्रभाषा कोई नहीं है, लेकिन राजभाषा है, और राजभाषा कौन सी है? हिंदी है।
तो क्या होगा इसका आंसर? है ऑप्शन है ए इज करेक्ट, 343 से 351, यानी कि 343 से 351 जो आर्टिकल्स हैं उनमें राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन्थ, निम्न में से कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी है? अब मैं आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करा चुकी हूँ उनकी, बताइए कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी है इसमें से? ऑप्शन है ए इज करेक्ट, क ख। ओके, क ख, गले से आवाज आ रही है ना, जो भी स्टूडेंट जहां भी बैठा है बोल के देखिए, क ख कहाँ से आवाज आ रही है? गले से आवाज आ रही है, तो ये कंठ्य ध्वनियाँ हो गई। ओके, कंठ्य ध्वनियाँ वही होती है जो गले से आवाज आती है। चलिए नेक्स्ट है, Summons were issued yesterday by session जज अगेंस्ट द सस्पेक्टेड थीफ। तो बताइए कहाँ पर एरर है इसमें? 5 सेकंड का टाइम दे रही हूँ इसमें मैं आपको, जल्दी आंसर दीजिए। तो क्या होगा इसमें आंसर? वर की जगह पर वाज आएगा। देखिए समन्स ये सिंगुलर नहीं होता, सॉरी सिंगुलर ही होता है ये। समन का जो प्लूरल होता है ना, प्लूरल होता है वो समन्सेस होता है। ओके, समन्सेस, तो यहाँ पर समन्सेस होता है ना, तो यहाँ पे वर आता, तो ये सिंगुलर है तो यहाँ पर क्या आएगा? वाज आएगा। ओके, समन्स में क्या आएगा? वाज आएगा, वर नहीं। अगर प्लूरल क्या होता है समन्स का? समन्सेस, तो यहाँ पर तब वर आता। ओके, समझ गए होंगे आई होप। किसी को ना समझ आया ना बता देना कमेंट बॉक्स में, मैं दोबारा से बता दूंगी। ओके नेक्स्ट, ये वो क्वेश्चन है जो कल मैंने आपसे कमेंट बॉक्स में पूछा था, idiom throw dust into my eyes, तो इसका आंसर क्या होगा? मिसलीड और कंफ्यूज, यानी कि गुमराह या भ्रमित करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये आज का प्रश्न आपके लिए जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है, एंटोनिम ऑफ एक्सोडस, इसका सभी स्टूडेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर देके जाएंगे। अब चलिए जल्दी से स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक कर दीजिए, और डेली रात को 9:30 बजे क्विज लाइव होता है, तो जो स्टूडेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। ओके, वरना नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे। और कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाइएगा वीडियो कैसी लगी, कोई सुझाव वो भी दे सकते हैं। Okay, bye bye, thank you, like share and subscribe, thank you.